Hello everyone, welcome to the channel. तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे nag champa ke bare में। तो nag champa एक बहुत ही अच्छा पेरेनियल plant है जो कि अगर हम एक बार अपने घर में लगा देते हैं तो ये कई सालों तक हमारे घर में इसी तरीके से ग्रो करता रहता है। बस जो है इसमें फ्लावर्स तभी आते हैं जब इसका सीज़न होता है। तो इस plant की जो ग्रोथ है वो जो है वो फरवरी से लेकर के अक्टूबर नवंबर तक होती है और फ्लावरिंग भी उसी तरह से आती है। और इस plant का जो ब्यूटी है वो इसके लीव से भी आती है, जो कि देखने में इसके लीव्स का शेप बड़ा यूनिक सा है, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और इसके जो फ्लावर्स है वो इस तरह से जो है स्टिक में आते हैं, एक साथ बंच में खिलते हैं आप कह सकते हैं। और इसके जो फ्लावर्स है एक बार खिलने के बाद जो है 10 से 15 दिन तक बिल्कुल इसी तरह से रहते हैं। लेकिन जो देसी वैरायटी के जो चंपा आते हैं उस चंपा में जो है flower में उसके स्मेल होता है, लेकिन ये nag champa के plant के जो फ्लावर्स होते हैं इसमें कोई भी स्मेल नहीं होता है, लेकिन फ्लावर्स देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो इस plant को ग्रो करने के लिए आप इस plant को जो है ज़मीन में या फिर 8 से 9 इंच तक के गमले में भी अगर लगाते हैं तो ये काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है। इस plant को ज़्यादा बड़े गमले की ज़रूरत नहीं पड़ती है जल्दी। और इस plant को जो है आप जब भी लगाएं तो अगर गमले में लगाते हैं तो एक बहुत ही अच्छा वेल ड्रेन्ड सॉइल मिक्सचर बनाएं। उसमें आप ले सकते हैं एक पोर्शन सैंड का, एक पोर्शन आप ले सकते हैं सॉइल का और एक पोर्शन आप ले सकते हैं कंपोस्ट का। तो इस तरह के अगर सॉइल मिक्सचर में आप इस plant को लगाएंगे तो ये plant जो है काफ़ी अच्छे से ग्रो करता रहता है। और इस plant को जब आप लगा देते हैं तो आप इस plant को ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर इसे अच्छी सनलाइट मिले, तभी इसमें जो है फ्लावरिंग आएगी। तो इस सनलाइट के लिए मैं यही कहूँगी कि आप इसको कम से कम 4 से 5 घंटे वाली सनलाइट वाली जगह पर रखें ताकि इसकी अच्छी ग्रोथ हो और इसमें फ्लावर्स भी अच्छे आएँ। और उसके बाद जो है वाटरिंग के लिए आप इस plant को जो है पानी तभी दें जब आप, अभी आप मेरी मिट्टी देख रहे होंगे यहाँ पे ऊपर की जो मिट्टी है वो बिल्कुल ड्राई है, तो इस कंडीशन में आप इसमें पानी दे सकते हैं। ज़्यादा इसमें ओवर वाटरिंग ना करें। अगर आप एक आध दिन इसमें पानी देना भूल भी जाते तब भी इस plant को कोई प्रॉब्लम नहीं होता। बहुत ही रफ टफ सा लो मेंटेनेंस वाला ये plant है। और फर्टिलाइज़र के लिए आप इसमें जो है महीने में एक दिन कोई भी ऑर्गेनिक कंपोस्ट दे सकते हैं, जैसे कि Vermicompost या Cowdung compost या जो भी कंपोस्ट आपके पास अवेलेबल हो। और बहुत सारे लोगों का ये प्रॉब्लम होता है कि उनका जो plant है वो बिल्कुल अच्छे से ग्रो कर रहा है, लेकिन उसमें जो फ्लावर्स बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं। तो अच्छे फ्लावर्स के लिए आप जब इसका समर में जैसे फ्लावरिंग का टाइम रहता है तो उस टाइम में आप क्या कर सकते हैं कि हर 10 दिन में आप इसमें बनाना पील फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। उसमें जो पोटेशियम काफ़ी अच्छा होता है जो कि हेल्प करता है हमारे plant को जो है बर्ड्स निकालने में, तो आप वो दे सकते हैं। अगर वो आपके पास ना हो तो मस्टर्ड केक का फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा होता है। अगर कुछ भी ना हो तो आप बस Cowdung compost या Vermicompost भी दे सकते हो, उससे भी plant में जो है बर्ड्स आते हैं।
लेकिन जो मेन इसका सोर्स है जिससे इसमें फ्लावरिंग होगी वो है सनलाइट। जब तक इसको अच्छी सनलाइट नहीं मिलेगी तब तक इसमें कोई भी फ्लावर्स नहीं आएंगे। तो अच्छी सनलाइट वाली जगह पर आप इसे रखें, कम से कम पाँच से छः घंटे वाली सनलाइट वाली जगह पर, तभी इसमें अच्छी फ्लावरिंग होगी। और ऐसे तो इस plant में कोई भी ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आता है, लेकिन इस plant में जो है मिली बग्स या एफिड्स जिसे कहते हैं वो उसका अटैक आपको नज़र आएगा कभी-कभी। यहाँ पर जैसे टिप्स पे आपको उसका नज़र आएगा। तो अगर आपके plant में जो कम मिली बग्स लगे हुए हैं तो आप उसको जो है नॉर्मल पानी से भी हटा सकते हैं, और अगर ज़्यादा है तो आप इसमें जो है रेगुलर नीम ऑयल का यूज़ करें तो उससे वो बिल्कुल रिमूव हो जाएंगे। और इस plant में जो ऐसा कोई भी इंसेक्ट वगैरह का अटैक नहीं होता है। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।